हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे और अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है कि हम अपनी इस क्लास में करते हैं HINDI PEDAGOGY के वो क्वेश्चंस जो आपके 2021 और 22 में एग्जाम में पूछे गए हैं। तो लगातार सेशन में बने रहिएगा और क्लास को एक बार अपने सभी साथियों के पास में शेयर कर दीजिए और आप लोग अंदाज़ा लगाइए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और आप कितने कर पाएंगे 15 में से। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, इसके पहले के 15 क्वेश्चन हम लोग अपनी इसके पहले की क्लास में कर चुके हैं। अगर आपने क्लासें नहीं देखी तो ज़रूर देखेगा, 2 क्लास हो भी चुकी हैं। तो चलिए कि जो क्लास है क्वेश्चन नंबर 16 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 30 तक आपको देखने को मिलने वाली है। तो पहला जो क्वेश्चन है आज की क्लास का वह है, पहली दूसरी कक्षा में अनेक बच्चे हिंदी भाषा सीखते समय अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हैं, यह स्वीकार्य है, अस्वीकार्य है, वैध नहीं है या फिर बहुत गलत है। सभी लोग बताएंगे कि ये जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। सारे के सारे क्वेश्चन आपके 2021 और 22 में जो आपका CTET का एग्जाम हुआ था, ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, उसी के क्वेश्चन हैं। सभी लोग अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं कि आपकी तैयारी किस प्रकार से चल रही है, या फिर अगर आपने अभी तक अच्छी तरीके से तैयारी नहीं की है तो जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन देखते जाएंगे, करते जाएंगे, समझते जाएंगे, उतनी अच्छी आपकी तैयारी धीरे धीरे होती जाएगी। पहली कक्षा या फिर दूसरी कक्षा में अनेक बच्चे हिंदी भाषा सीखते समय अगर अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हैं तो हमको क्या करना है, क्या उनको अस्वीकार कर देना है, नहीं करना है? वैध नहीं है, यानी कि वो अगर अपनी मातृभाषा का प्रयोग कर रहे हैं तो ऐसा करना क्या गलत है? तो ऑप्शन नंबर सी भी गलत हो जाएगा, गलत नहीं है। ऑप्शन नंबर डी लिखा है बहुत गलत है, तो बहुत गलत नहीं है, क्या है, स्वीकार्य है। क्योंकि आपको पता होगा कि एनसीएफ ने भी ये चीज़ कही है, एनसीएफ जो आपका 2005 आया था कि जब कोई बालक विद्यालय आता है तो अपनी मातृभाषाओं के साथ में क्या होता है, लेश होता है, और उनको अपनी मातृभाषा या फिर अपने आसपास की भाषा और बोली पहले से आती होती है। इसीलिए अगर वह क्लासरूम में या फिर आपके सामने अपनी मातृभाषा का प्रयोग करता है तो आपको उसकी भाषा सीखने की कोशिश करनी है और उसकी भाषा को स्वीकार करना है। ऑप्शन नंबर ए जिन लोगों ने किया था क्वेश्चन नंबर 16 का, उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। 16 से लेकर 30 तक नंबर अपनी नोटबुक पर लिख लीजिए और हर एक क्वेश्चन के सामने सही का निशान लगाना, जितने आपके सही निकले और जो गलत निकले उसको काट दीजिएगा और अंत में बताइएगा कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगला क्वेश्चन है आपका, रूपा चौथी कक्षा में पढ़ाती है, उन्होंने गुजराती लोक कक्षा मुफ्त ही मुफ्त पढ़ाने के बाद बच्चों से पूछा कि उनकी भाषा में आदर के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे गुजराती है भाषा में भाई बहन का प्रयोग किया जाता है। रूपा का उद्देश्य है, कहने का मतलब है एक कोई शिक्षिका है रूपा, जो क्लास 4 की कक्षा में पढ़ाती है। उन्होंने गुजराती लोक कक्षा यानी मुफ्त ही मुफ्त पढ़ाने के बाद बच्चों से पूछा कि उनकी भाषा में आदर के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे गुजराती भाषा में भाई बहन का प्रयोग किया जाता है, तो रूपा का उद्देश्य क्या है ये पूछने का आपको ये बताना है।
पहला देखिए लिखा है ऑप्शन अन्य भाषाओं को जानना, दूसरा ऑप्शन लिखा है सभी बच्चों को अवसर देना, तीसरा ऑप्शन लिखा है बहुभाषिकता को संबोधित करना, जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है अभ्यास प्रश्न को करवाना। तो बताइए इसमें सही आंसर कौन सा हो जाएगा। इस क्वेश्चन के लिए जो लोग ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बहुभाषिकता को संबोधित करना। Option number C question number 17 के लिए जो लोग कर रहे हैं उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया था इस क्वेश्चन के लिए उनका सबका बिल्कुल सही है। अगर यहाँ पे आप लोग ऑप्शन नंबर 1 भी देख रहे होंगे एक तरफ, कई सारे बच्चों ने कर भी लिया होगा। ऑप्शन नंबर ए क्या लिखा है, अन्य भाषाओं को जानना। तो यहाँ पर अन्य भाषाओं को जानने के लिए रूपा ये नहीं पूछ रही है कि तुम्हारी भाषा में इसको क्या बोला जाता है, वो ये चीज़ चाह रही है कि बच्चे जो हैं बहुभाषिकता वाले बने। कहने का मतलब है कि जब आपस में आप लोग बातचीत करेंगे, आपके साथी लोग अन्य भाषा में बोल रहे हैं, आप अन्य भाषा में बोल रहे हैं, तो क्या होता है एक दूसरे के वर्णों को हम लोग जानने लगते हैं कि ये अपनी भाषा में भाई को क्या बोलेंगे, बहन को क्या बोलेंगे, पापा को क्या बोलेंगे। ये जो शिक्षिका थी कि जो बच्चे हैं उनकी क्लास में जब एक से ज़्यादा भाषाओं को सुनेंगे, बोलेंगे, पहचानेंगे, तो बहुभाषिकता वाले बच्चे हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 18 है आपका, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सर्वाधिक उचित है? आपको सबसे उचित कथन चुनना है, सर्वाधिक उचित। हो सकता है दो कथन सही हो, तीन कथन सही हो, लेकिन उन दो या तीन में से जो सबसे ज़्यादा उचित होगा वही आपको चुनना है। तो फटाफट आंसर कर लीजिए सभी लोग इस क्वेश्चन का। हिंदी पेडागोजी की क्लास है। हिंदी पेडागोजी इतनी आसान भी नहीं होती है क्योंकि 20 से 21 क्वेश्चन ही आपके सही बन पाते हैं। कई सारे बच्चों ने कमेंट की थी पिछली बार एग्जाम में जिनके 18-19 ही नंबर बन पा रहे थे। पेडागोजी में बहुत सारे क्वेश्चन गलत करके आते हैं, तो 20, 21, 22 ही नंबर आपके देखने को मिलते हैं। तो चलिए इसका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। प्राथमिक स्तर पर यानी 1 से 5 तक की कक्षाओं में भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सबसे उचित रहेगा? पहला ऑप्शन आपका लिखा है बच्चों को क्रम से भाषा कौशल सिखाए जाने चाहिए। दूसरा ऑप्शन आपका लिखा है बच्चों को केवल भाषा की पाठ्य पुस्तक ही पढ़ाई जानी चाहिए, या फिर केवल पाठ्य पुस्तक, जहाँ पे केवल आ जाए वो आपको काट देना है। लिखा है बच्चों को केवल भाषा की पाठ्य पुस्तक ही पढ़ाई जानी चाहिए, तो ये ऑप्शन हो गया आपका गलत। जहाँ पे केवल दिख जाए, हम लोग बहुत दिनों से ये चीज़ बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको काट देना है। आगे देखिए तीसरा ऑप्शन लिखा है सभी बच्चों की प्रगति समान रूप से होनी चाहिए। तो सभी बच्चों की प्रगति एक समान नहीं होती है, आपको ये चीज़ पता है, तो ऑप्शन नंबर सी भी आप काट सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका लिखा है बच्चों को विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य पढ़ने के अवसर दें। ऑप्शन नंबर ए देखिए क्या लिखा था, बच्चों को क्रमशः भाषा कौशल सिखाए जाने चाहिए। यानी ऑप्शन नंबर ए और डी में आपको कन्फ्यूजन हो रही होगी, लेकिन इसका जो सबसे सटीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जिन भी बच्चों ने ऑप्शन नंबर डी किया है इसका, उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों सही होगा? ऊपर लिखा था बच्चों को क्रमशः भाषा कौशल सिखाए जाने चाहिए, जबकि ऑप्शन नंबर डी देखिए क्या लिखा है, बच्चों को विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य पढ़ने के अवसर। जहाँ पे अवसर दिख जाएगा सबसे ज़्यादा पॉजिटिव वर्ड होता है अवसर, आप लोग इसको याद रखेंगे। इससे ज़्यादा पॉजिटिव कोई बच्चा अपने आप करके सीखना चाह रहा है तो वो भी कैसा होता है, पॉजिटिव में आता है। अवसर दिया जाना किस में आता है, पॉजिटिव में आता है। तो आप लोग याद रखेंगे स्वयं करना, अवसर देना, ये सब किस में आएंगे, पॉजिटिव में आएंगे। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में सर्वाधिक जो उचित कथन है वो यही है कि बच्चों को विभिन्न प्रकार का बाल साहित्य पढ़ने के अवसर दिए जाएं। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही इस क्वेश्चन का। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 19 लिखा है बच्चों के भाषा विकास के लिए जरूरी है बच्चों को, पहला ऑप्शन देखिए लिखा है अनुकरण के लिए प्रोत्साहित करना, दूसरा ऑप्शन लिखा है भाषा प्रयोग के अवसर देना, तीसरा ऑप्शन लिखा है व्याकरण सीखने के लिए प्रोत्साहित करना, जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है साहित्य पढ़ने के लिए पुरस्कृत करना। तो सभी लोग बताएंगे बच्चों के भाषा विकास के लिए इनमें से सबसे ज़रूरी क्या है। अनुकरण का मतलब आप लोग समझते हैं क्या होता है, जैसा हम कर रहे हैं वैसा आप ही करते जाओ, यानी नकल करना होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका कट गया। ऑप्शन नंबर बी लिखा है भाषा प्रयोग के अवसर देना। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही। हमने क्या बोला था अभी थोड़ी देर पहले कि जहाँ पर अवसर लिखा होगा अधिकतर वही क्वेश्चन आपका सही निकलेगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है, बच्चों को आप अवसर दीजिए भाषा प्रयोग करने के, तो बच्चों के भाषा विकास के लिए ये सबसे ज़रूरी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 के लिए ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 20 देखिए लिखा है माया अक्सर शब्दों को लिखते समय अक्षरों को छोटा बड़ा लिखती है। एक लड़की है माया जो कि जब कुछ लिखती है तो क्या करती है, अक्षरों को छोटा और बड़ा करके लिख देती है, या उनके बीच समान दूरी नहीं रख पाती है, या फिर किसी किसी शब्द या किसी किसी वर्ण के बीच में काफ़ी ज़्यादा दूरी करती है, किसी किसी शब्द या वाक्य को वो एक में सटाकर लिख देती है। संभवतः डॉट डॉट के कारण ऐसा होता है। आपको बताना है कि ऐसा क्यों होता है। लापरवाही है लड़की की, अज्ञानता है, या फिर डिसग्राफिया है उसको, या फिर अरुचि है। सभी लोग आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 20 का उम्मीद है सभी लोगों ने सही आंसर कर लिया होगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन था। अगर किसी लड़की को लिखने में कोई दिक्कत हो रही है तो उसको क्या हो जाएगा, उसको हो जाएगा डिसग्राफिया। क्या हो जाएगा, डिसग्राफिया इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जिन लोगों ने किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा डिसग्राफिया। उम्मीद है सभी का सही आंसर निकला होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए सभी लोग इस क्वेश्चन को आराम से पढ़िए और आंसर कर दीजिए एक बार सभी लोग। लिखा है बच्चों की लेखन क्षमता का आकलन करने के दृष्टि से कौन सा प्रश्न सर्वाधिक बेहतर है। क्वेश्चन हर बार हर शिफ्ट में बना है, आपके हर एक एग्जाम में बनता है। जितने भी आपके एग्जाम होते हैं अधिकतर हर एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें CTET की तो CTET 2021 और 22 में इस प्रकार का क्वेश्चन आपको अधिकतर CTET के एग्जाम में देखने को मिलता है। तो सभी लोग आंसर करिए, इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। आंसर देखते हैं। पहला आंसर लिखा है बहादुर बित्तो शीर्षक कहानी लिखिए।
बहादुर बित्तो शीर्षक कहानी आपको लिखने को अगर बताई जाए। अगला देखिए लिखा है बहादुर बित्तो कहानी का अंत बदल कर लिखिए। सी लिखा है बहादुर बित्तो में संज्ञा शब्दों को चिन्हित कीजिए, यानी जो संज्ञा शब्द आए हैं, किसी का नाम या फिर कुछ भी आया है उनको चिन्हित करना है। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल भी नहीं होगा। उसमें क्या करना है, गोले गोले बना देने हैं आपको। 5 संज्ञाएं, 6 संज्ञाएं, 7 संज्ञाएं, तो सभी को गोले कर दिए, काम खत्म हो गया। डी लिखा है बहादुर बित्तो कहानी का शीर्षक दीजिए। तो आप लोग बताइए इन तीनों में से कौन सा ऑप्शन होने वाला है। बच्चों की लेखन क्षमता का आकलन करने के दृष्टि से कौन सा सर्वाधिक बेहतर हो जाएगा, आपको यह बताना है क्वेश्चन नंबर 21 के लिए। थोड़ा सा हार्ड हो सकता है आप लोगों के लिए, लेकिन अगर आप लोगों ने इस प्रकार के क्वेश्चन किए हैं तो फटाफट आंसर अब तक आपका निकल चुका होगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी किया है उनका सबका बिल्कुल सही होगा। यहाँ पे हो जाएगा बहादुर बित्तो कहानी का अंत बदल कर लिखिए। अगर आपकी क्लास में 15 बच्चे हैं और आप बताओगे कि भैया ये जो हमने आपको अभी पढ़ाई है कहानी, इसका अंत जो हमने बताया है, यानी कि लास्ट की 5 लाइनों को अपने शब्दों में लिखिए, जैसा हमने बताया आपको वैसा नहीं लिखना है, थोड़ा सा चेंज करके लिखिए। तो जब आप उनकी कॉपी को चेक करेंगे लिखने के बाद में, तो आप पाएंगे कि हर एक बच्चे का आंसर कैसा होगा, अलग अलग आएगा, या हर एक बच्चे की जो सोचने की क्षमता है वो कैसी होगी, अलग अलग होगी। तो सबसे बेटर जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बहादुर बित्तो कहानी का आपको अंत बदल कर लिखना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही और सर्वाधिक बेहतर ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 21 के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 22 लिखा है पोर्टफोलियो डॉट डॉट में मदद करता है। आपको बताना है पोर्टफोलियो किस में मदद करता है। तो हिंदी पेडागोजी अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से सीखनी है तो सारी क्लासों को यहाँ पर कीजिए, और साथ साथ में अगर आपको ज़रूरत है अच्छे तरीके से पास होने की हिंदी में, तो आप हमारे नोट्स भी खरीद सकते हो, जो कि आपको सिर्फ 100 रुपये में मिलेगा। मास्टर्स अड्डा लर्निंग ऐप पर उपलब्ध है। देखिए क्या लिखा है, लिखा है कार्य को संचित करने। दूसरा ऑप्शन लिखा है बच्चों को भययुक्त वातावरण देने के लिए। तीसरा ऑप्शन लिखा है समस्त क्षमताओं की जानकारी देने के लिए। जबकि चौथा ऑप्शन लिखा है क्रमिक प्रगति का आकलन करने के लिए। सभी लोग आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 22 का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और कई सारे लोग ऑप्शन नंबर ए और डी में फंस जाएंगे और फंस भी चुके होंगे अभी तक आप लोग। सभी लोग आंसर कर दीजिए इसका सही आंसर क्या होने वाला है। कई सारे लोग ए कर रहे होंगे, कई लोग डी भी कर रहे होंगे। पोर्टफोलियो डॉट डॉट में मदद करता है। इस क्वेश्चन का जो लोग ऑप्शन नंबर डी करेंगे उनका सिर्फ सही होगा, बाकी सबका गलत होगा। पर भयमुक्त वातावरण देने के लिए ये होता नहीं है, समस्त क्षमताओं की जानकारी के लिए नहीं होता है, क्रमिक प्रगति का आकलन करने के लिए होता है कि बच्चे के द्वारा कौन कौन से कार्य किए गए हैं और उन कार्यों को करने के बाद में, जैसे कि पढ़ाई संबंधी कार्य है, विद्यालय में खेल संबंधी कार्य है, कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा है उसमें भाग लेने संबंधी कार्य है, तो इस प्रकार की जो जानकारियाँ होती हैं पोर्टफोलियो में वो लिखी जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही था, जबकि ऑप्शन नंबर ए देखिए लिखा है कार्य को संचित, तो खाली वो जो कार्य कर रहा है उसको संचित नहीं करना है, उसके बाद में क्या करना है, उन सभी कार्यों का आपको आकलन करना है और उसके आधार पर आपको क्या करना है, एक रिपोर्ट बनानी होती है। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी सही है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका इतना सटीक और सही आंसर नहीं था जितना आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। बाकी आंसर की में भी आपका ऑप्शन नंबर डी ही माना गया है। थोड़ी सी जानकारी लेते हैं पोर्टफोलियो के बारे में, चलिए देखिए।
लिखा है पोर्टफोलियो एक प्रकार का फाइल होता है जिसमें किसी व्यक्ति या बालक के जीवन के सभी क्षेत्रों का क्रमबद्ध जानकारी एकत्रित करके रखा जाता है। यानी किसी बालक की क्या उपलब्धियां हैं, क्या कमियां हैं, इन सभी जानकारियों को पोर्टफोलियो में संचित रखा जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी बालक के जीवन का प्रत्येक अवस्था तथा उसके साथ हो रही घटनाओं की जानकारी इस फाइल के अंतर्गत मिलती हैं। उस फाइल को ही हम क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो कहते हैं, या फिर इसको ही पोर्टफोलियो कहा जाता है। कहने का मतलब है बालक के जीवन की प्रत्येक अवस्था तथा उसकी अवस्थाओं के साथ में हो रही घटना की जानकारियाँ हमें कहाँ पे मिलती हैं, पोर्टफोलियो में मिलती हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका है 23। भाषा का मनुष्य की डॉट डॉट और मनुष्य के डॉट डॉट के साथ गहरा संबंध होता है। पहला ऑप्शन लिखा है अस्मिता और व्यापार, तो भाषा का व्यापार से गहरा संबंध नहीं होता है, ऑप्शन नंबर 1 आप काट सकते हैं। दूसरा ऑप्शन लिखा था व्यवहारिकता और व्यवहार, क्या लिखा है, व्यवहारिकता और व्यवहार, तो यहाँ पर आपका व्यवहार से गहरा संबंध नहीं होता है, इसको भी काट सकते हैं आप हैं। तीसरा ऑप्शन लिखा है अस्मिता और विचार, तो तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर 3 किया है, भाषा का मनुष्य की अस्मिता और मनुष्य के विचार के साथ गहरा संबंध होता है। क्वेश्चन नंबर 23 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, जबकि ऑप्शन नंबर 4 देखिए क्या लिखा है, वैचारिकता और व्यापार, तो व्यापार हमने पहले ही काट दिया था ऊपर, तो ऑप्शन नंबर डी भी आपका कट गया। बच कौन सा गया, सिर्फ ऑप्शन नंबर सी बच गया क्वेश्चन नंबर 23 के लिए। जिन लोगों ने इसके लिए ऑप्शन नंबर सी किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए क्या है, लिखा है ज़्यादातर बच्चे स्कूल की शिक्षा की शुरुआत से पहले ही भाषा की डॉट डॉट और डॉट डॉट को आत्मसात कर पूर्ण भाषिक क्षमता रखते हैं। पहला ऑप्शन लिखा है चुनौतियों अवसरों, दूसरा ऑप्शन लिखा है जटिलताओं और मानकों, तीसरा ऑप्शन लिखा है चुनौतियों और प्रचलनों, चौथा ऑप्शन लिखा है जटिलताओं और नियमों। सभी लोग बताएंगे ज़्यादातर बच्चे स्कूल की शिक्षा की शुरुआत से पहले ही भाषा की डॉट डॉट और डॉट डॉट को आत्मसात कर पूर्ण भाषिक क्षमता रखते हैं। कहने का मतलब है कि जब कोई बालक विद्यालय जाता है उससे पहले ही वो भाषा की क्षमताओं के बारे में कौन कौन सी चीज़ें सीख लेता है, आपको ये बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 24 के लिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। बच्चे विद्यालय जाने से पहले ही जो उनकी मातृभाषा होती है उनकी जटिलताओं और उनके नियमों को क्या करते हैं, सीख जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर डी किया है उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। ज़्यादातर बच्चे स्कूल की शिक्षा की शुरुआत से पहले ही भाषा की जटिलताओं और नियमों को आत्मसात कर पूर्ण भाषिक क्षमता रखते हैं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो गया इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन है आपका 25, देखिए क्या लिखा है। लिखा है प्राथमिक स्तर पर पढ़ने वाली सुनीता अपनी कक्षा के बच्चों को प्रतिदिन एक कहानी पढ़कर सुनाती है और उस पर चर्चा करती है। आप इस कक्षा के बारे में क्या कहेंगे? प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षिका है सुनीता, जो क्या करती है, अपनी कक्षा में रोज़ एक कहानी पढ़कर सुनाती है और उस पर चर्चा करती है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे, ये आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में। पहला ऑप्शन लिखा है आपका, कहानी सुनाने के समय को वो क्या कर रही है, नष्ट कर रही है। यानी जब वो कहानी बच्चों को सुना रही है उतना समय अपना क्या कर रही है, नष्ट कर रही है। तो ऑप्शन नंबर ए तो हो गया आपका गलत, टाइम को नष्ट नहीं कर रही है कहानी सुना करके। दूसरा ऑप्शन लिखा है कहानी पर चर्चा भाषा विकास को अवरुद्ध कर रही है, भाषा विकास को अवरुद्ध कर रही है, ये हो गया आपका गलत। वो अवरुद्ध नहीं कर रही है, वो क्या कर रही है, पढ़ने और मौखिक अभिव्यक्ति का विकास हो रहा है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। जब वो कहानी पढ़ के सुना रही है तो साथ साथ में बच्चों से भी पढ़ने को अगर वो बोल रही है तो पढ़ने की क्षमता और मौखिक अभिव्यक्ति की क्षमता का भी क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, क्योंकि उसने बाद में चर्चा भी की है, बच्चों से भी पूछा है कि तुम्हें इस कहानी से क्या समझ में आया। तो इससे मौखिक अभिव्यक्ति का विकास हो रहा है और क्या हो रहा है, और साथ साथ में पढ़ने का भी विकास हो रहा है। Option number C question number 25 के लिए जिन लोगों ने किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वो रीत नहीं निभा रही है कि कहानी सुनाना ही सुनाना है रोज़ बच्चों को, तो ऐसा कुछ नहीं था। तो ऑप्शन नंबर डी भी गलत है, ए भी गलत है, बी भी गलत है। सही था वो था option number C. Question number 26 देखिए सभी लोग, गद्य शिक्षण में अपेक्षित नहीं है, यानी जब आप गद्य पढ़ा रहे हैं तो क्या अपेक्षा नहीं की जा सकती, आपको ये बताना है। नहीं देखिए लिखा है पीछे, तो फटाफट आंसर करिए एक बार सभी लोग, क्या हो जाएगा सही आंसर क्वेश्चन नंबर 26 के लिए। गद्य शिक्षण में अपेक्षित नहीं है। भाषा की बारीकियां समझना, तो भाषा की बारीकियों को समझना तो गद्य शिक्षण के लिए क्या, हर प्रकार के शिक्षण के लिए क्या होता है, आवश्यक होता है, तो ये जो है गलत नहीं होगा। दूसरा लिखा है कल्पनाशीलता का विकास, ये भी सही है। सी लिखा है तार्किक शक्ति का विकास, ये भी पॉजिटिव में आ रहा है। क्वेश्चन निगेटिव में पूछ रहा है क्या नहीं होगा, यानी कि क्या हम अपेक्षा नहीं करेंगे। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए लिखा है अनुकरण क्षमता का विकास करना, हमारी नकल ही करते रहिए, हमने जो बोर्ड पे उतार दिया है सिर्फ आपको इतना ही सीखना है, इसके बाहर कुछ नहीं सीखना है। तो ऑप्शन नंबर डी गलत है। अनुकरण का मतलब क्या होता है, सेम टू सेम हर चीज़ को करना, नकल मारना। तो नकल मारने के लिए कभी भी आपको पॉजिटिव वे में नहीं आता है, हमेशा निगेटिव वे में ही आता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन भी आपका देखिए निगेटिव पूछा गया था, अपेक्षित नहीं है। क्या अपेक्षित नहीं है? अनुकरण क्षमता का विकास करना, यानी नकल मारने की क्षमता का विकास करना अपेक्षित नहीं है। बाकी भाषा की बारीकियां समझना पॉजिटिव वर्ड है, कल्पनाशीलता का विकास भी सही है, तार्किक शक्ति का विकास भी सही है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर 26 का। आगे देखते हैं, मास्टर अड्डा लर्निंग ऐप है, जो कि आपको यहाँ पर हमारी सभी क्लासों की पीडीएफ मिल जाएंगी। ये देखिए, आप जब सर्च मारेंगे गूगल प्ले स्टोर पर तो आपको ये लोगो मिलेगा, आपको ये ऐप डाउनलोड करना है अगर आपको सभी क्लास की पीडीएफ चाहिए। और आपको यहाँ पर जितने भी आपके पेपर हुए हैं प्रीवियस ईयर में वो सभी मिल जाएंगे आंसर की के साथ में। एनसीईआरटी जो आपकी किताबें हैं कक्षा 3 से कक्षा 8 तक की, वो सभी किताबें यहीं पर आपको मिलेंगी। यहाँ वहाँ आपको रोज़ भटकना नहीं पड़ेगा।
सीधे एक बार आप लोग क्या करेंगे, ऐप को डाउनलोड करेंगे, मास्टर्स अड्डा ऐप को। वहाँ पर आपको जितने पेपर हैं आपको वो भी मिल जाएंगे। आपको रोज़ एक पेपर अगर लगाना है तो आराम से लगाइएगा बैठ के। साथ साथ में आंसर की भी हैं। कक्षा 3 से लेकर कक्षा 8 तक की अगर आपको कोई भी बुक्स पढ़नी है, याद करनी है, रटनी है, कुछ भी करना है, आप यहाँ से जा कर के कर सकते हैं। साथ में जो हमारी क्लासें चल रही हैं यूट्यूब पे, जो भी आप पढ़ रहे हैं, इसकी PDF भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। और क्या मिलेगा आपको, 100-100 रुपये में यहाँ पे नोट्स उपलब्ध है। हिंदी का 100 रुपये का है, EVS का नोट्स बहुत ही बेहतरीन नोट्स है हिंदी और EVS के 100-100 रुपये में। सामाजिक विज्ञान जिनके पास में सेकंड पेपर के लिए है, उन लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन नोट्स है 100 रुपये का। अगर बात करें CDP की, तो CDP का नोट्स आपको 150 में मिलेगा, क्योंकि CDP में बहुत सारे क्वेश्चन आंसर हम लोगों ने ऐड किए हैं जो आपके इस बार पूछे गए थे 2021 और 22 में। उसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा है। सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग था CDP का नोट्स बनाना, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में उसको बनाना पड़ा है। तो जिन लोगों को आवश्यकता है नोट्स की या फिर PDF की या फिर प्रीवियस ईयर पेपर लगाने की या फिर आपको NCERT book पढ़ने की, वो लोग हमारा मास्टर्स अड्डा लर्निंग ऐप जरूर डाउनलोड करिए और यहाँ से पढ़ सकते हैं आप लोग। इस समय हमारा ऑफर चल रहा है, अगर आप हमारे इस समय कोई भी 2 कोर्स खरीदते हैं, यानी हिंदी का, EVS का या फिर सामाजिक विज्ञान का और हिंदी का, तो आपको तीसरा बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। CDP का आपको फ्री में नहीं मिलेगा, CDP को आपको 150 रुपये पे कर कर ही मिलने वाला है। तो आप लोग इसको याद रखेंगे। तो जिनको आवश्यकता है वो लोग खरीद सकते हैं 200 रुपये में 3 नोट्स इस समय। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। लिखा है हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तकों को हिंदीतर भाषाओं की रचनाओं को भी स्थान मिलना चाहिए ताकि, क्वेश्चन को आराम से पढ़िए। लिखा है हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषाओं रचनाओं को भी स्थान मिलना चाहिए ताकि, हिंदी भाषा या फिर हिंदीतर भाषा कौन सी होती है जो हिंदी में आती हैं, जैसे हरियाणवी हो गया, जाटू, बांगरू, ये सब आपने देखी होगी कि हिंदी में आती हैं। तो कहने का मतलब है कि जो हिंदी की हमारी पुस्तक होती हैं, कहानियाँ उनमें लिखी होती हैं, कविताएँ लिखी होती हैं, यात्रा वृत्तांत लिखे होते हैं, जीवन के बारे में लिखा होता है, तो वो सब सिर्फ हिंदी में ही ना लिखा, हिंदीतर जो भाषाएँ होती हैं उन सब में लिखा होना चाहिए। हरियाणवी भी लिखी होनी चाहिए, जाटू बांगड़ू भी लिखी होनी चाहिए, गढ़वाली भी लिखी होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है इस क्वेश्चन का। पहला ऑप्शन लिखा है बच्चों को हिंदीतर रचनाओं की जानकारी मिल जाए। दूसरा ऑप्शन लिखा है बच्चे हिंदीतर रचनाओं की भाषिक विशेषताओं से परिचित हो सकें। तीसरा ऑप्शन लिखा है बच्चे हिंदीतर भाषाओं पर अपनी पकड़ बना सकें। चौथा ऑप्शन लिखा है बच्चे हिंदीतर भाषाओं के व्याकरण से परिचित हो सकें। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए, आपको ये बताना था। तो क्वेश्चन नंबर 27 के लिए ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, बच्चे हिंदीतर रचनाओं की भाषिक विशेषताओं से परिचित हो सकें। जब वो सभी भाषाओं को पढ़ेंगे तो हर भाषाओं से क्या हो जाएगा, उनका परिचय हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है इस क्वेश्चन के लिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 28। सभी लोग पढ़िए। उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। उच्च प्राथमिक स्तर पर, सभी लोग बताइए, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? हिंदी भाषा के नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, हिंदी भाषा के व्याकरण को कंठस्थ करना, कंठस्थ करना, याद करना, ये ऑप्शन कभी भी नहीं होगा आपका, आप लोग इसको याद रखेंगे। मैं सी वाला जो लिखा है वो क्या लिखा है, हिंदी भाषा में प्रसिद्ध रचनाकारों को जानना। तो आपको सिर्फ प्रसिद्ध रचनाकारों को ही नहीं जानना है, सबको जानना है। डी लिखा है हिंदी भाषा की प्रसिद्ध रचनाओं को जानना। तो प्रसिद्ध प्रसिद्ध कुछ नहीं होता है, एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बन जाता है, तो हमें ये सब नहीं करना है। प्रसिद्ध रचनाकार या फिर उनकी रचनाओं को ही पढ़ लिया, बाकी सब कुछ छोड़ दिया। कहने का मतलब है कि इसका ऑप्शन नंबर बी, सी और डी हमने अगर काट दिया है तो बच कौन सा गया है, बच गया है हिंदी भाषा की नियमबद्ध प्रकृति को पहचानना, ऑप्शन नंबर ए। उच्च प्राथमिक स्तर की यहाँ पर बात की गई है, तो सभी लोगों ने ऑप्शन नंबर ए किया होगा, ये मेरा मानना था। अगर आप लोगों ने ऑप्शन नंबर ए किया था तो आप जरूर बताइएगा क्वेश्चन नंबर 28 के लिए आपने कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट किया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है भाषा परिचर्चा संवाद बच्चों की डॉट डॉट क्षमता का विकास करने में सहायक है। लिखित अभिव्यक्ति का, मौखिक अभिव्यक्ति का, कल्पनाशीलता का या फिर अनुकरण का। इसी साल आपके एग्जाम में बन चुका है ये। सभी लोग बताइए एक बार सही आंसर क्या होगा इसके लिए। भाषण करना, परिचर्चा करना, संवाद करना बच्चों की डॉट डॉट क्षमता का विकास करने में सहायक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। मौखिक अभिव्यक्ति का बढ़ावा इससे मिलता है बच्चों में। कोई बच्चा जब भाषण देगा या फिर संवाद करे, आपस में बातचीत करेंगे या फिर कोई चीज़ किसी से पूछ रहे हैं या फिर किसी से बता रहे हैं, तो इससे क्या होता है, मौखिक अभिव्यक्ति का विकास होता है। तो इसमें ज़्यादा कुछ सोचने विचारने वाली बात नहीं थी, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। सभी लोगों ने सही आंसर कर भी लिया होगा। क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों ने किया उनका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है आज की क्लास का। उम्मीद है सभी लोग अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और सभी का अंतिम क्वेश्चन सही निकलना चाहिए। अंत भला तो सब भला। फटाफट बताइए सही आंसर क्या होगा। गद्य रचना को पद्य में रूपांतरित करना और पद्य को गद्य में रूपांतरित करना डॉट डॉट में मदद करता है। पहला ऑप्शन लिखा है साहित्य के उत्कृष्ट सृजन में, दूसरा ऑप्शन लिखा है अभ्यास प्रश्नों को गढ़ने में, तीसरा ऑप्शन लिखा है भाषाई संरचनाओं पर अधिकार में, चौथा ऑप्शन लिखा है भाषा व्याकरण पर अधिकार में। सभी लोग बताइए। गद्य की किसी रचना को पद्य में बदलना और पद्य की रचना को गद्य में बदलना ये किसमें मदद करता है? भाषाई संरचनाओं पर अधिकार में मदद करता है। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 के लिए जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी किया था उनको सबको एक नंबर यहाँ पे मिल जाए और जिन लोगों ने नहीं कर पाया है उनका सबका हो जाएगा गलत। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको अभी हम बता ही चुके हैं क्या करना है। मास्टर अड्डा लर्निंग ऐप, ये देखिए, इसको आपको डाउनलोड करना है। यहाँ पर आपको पीडीएफ के साथ साथ में बहुत कुछ मुफ्त में मिलने वाला है। अगर आपको पेडागोजी समझ में नहीं आ रही, कम नंबर आ रहे हैं, तो आप 100 रुपये ख़त्म करके अपनी हिंदी को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। जब तक आप लोग पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।